ऐसा यहाँ का मानना है कि आप जो भी मन में लेकर आए आपकी हर मन्नत पूरी होगी।
यहाँ पर आते ही मुझे दिखा ये बालक, पता नहीं अपने पूरे शरीर पे क्या लगा रखे हैं। खैर छोड़ो, अभी हम बात करते हैं यहाँ यहाँ के नियरेस्ट मेट्रो स्टेशन कालका जी है।
आने की।
यहाँ उतरने के बाद सिर्फ दो मिनट लगेगा, आप चलकर जाएं और मंदिर पास पहुँच जाएंगे।
सो, ऐसे मेरी मानना है कि आप ऐसे आए या ना आए, लेकिन नवरात्रि के वक्त आपको यहाँ ज़रूर आनी चाहिए और उनकी दर्शन करनी चाहिए। मैं तो ऐसे अभी जा रहा हूँ, दर्शन करूँगा उनका और साथ साथ आपको भी मैं माँ की आशीर्वाद दिलाने वाला हूँ, तो मेरे साथ बने रहिएगा। हाँ, अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें।
जब आप मेट्रो से बाहर निकलेंगे तो आपको ऐसा नज़ारा दिखेगा जो कि काफ़ी खूबसूरत लग रहा है।
यहाँ पे आने के बाद सबसे पहले जो है आपको चप्पल उतारनी पड़ेगी। ऐसा यहाँ पे जो है फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं है, आपको कुछ ना कुछ पैसे पे करने पड़ेंगे। यहाँ जो लाइन जो है काफ़ी लंबी लगी हुई है और मैं भी इसी लाइन में लगने वाला हूँ। पता नहीं कितनी वक्त लगेगी वहाँ जाने को। ऐसे अभी टाइम जो है तकरीबन टेन थर्टी हो रही है, सो पता नहीं कितने टाइम लगेंगे उनकी मंदिर तक पहुँचने में।
यहाँ पे बहुत दूर दूर से श्रद्धालु लोग आए हैं माँ की दर्शन करने, जो कि इतनी भीड़ है, इतनी भीड़ है कि मैं क्या बताएं, बड़ी मुश्किल से मैं वीडियो बना पाया हूँ। चढ़ाने को प्रसाद चाहिए तो आप खरीद सकते हैं। ये टेम्पल मॉर्निंग में सिक्स ए एम से लेके ट्वेल्व ओ क्लॉक तक ओपन रहती है। फिर वही अगर शाम को जो है चार बजे से लेके इलेवन थर्टी तक ओपन रहती है। यहाँ पर पाँच हज़ार साल पहले माँ कालका जी प्रकट हुई थी। इसके बाद यहाँ का नाम कालका जी रख दिया गया और इन्हीं के नाम पर यहाँ का मेट्रो स्टेशन का भी नाम कालका जी रखा गया, जो कि यहाँ का जगह जो है कालका जी के नाम से बहुत ही फेमस है। यहाँ पे हर नवरात्रि में जो है लोग बहुत दूर दूर से दर्शन करने आते हैं। टाइम ट्वेंटी फोर आवर्स ओपन रहते हैं।
भीड़ और साथ में यहाँ भंडारा जो है रोज़ भंडारा होता है। देखिए किस तरह जो पूरी को बनाया जा रहा है और ये बनाने वाले इतने जन हैं जो कि यहाँ पे पूरी बना रहे हैं। यहाँ बहुत ज़्यादा ही भीड़ लगी हुई है, क्या बताएं, काफ़ी टाइम लगा, उसके बाद माँ से हमारी दर्शन हो पाई। जो कि इस तरह देखिए यहाँ पे अगर आपको भंडारा खाना है तो यहाँ पे रुक के आप भंडारा खा सकते हैं। फिलहाल मैं तो अभी जा रहा हूँ।
अचानक तबीयत खराब होने पर निःशुल्क दवा भी मिल जाएगी। नवरात्रि के वक्त आपको हमेशा यहाँ पे प्रसाद के रूप में हलवा मिलता है। प्रसाद ग्रहण करें, फिर हाथ धोएं और यहाँ पे अच्छी तरह हाथ धोने के बाद फिर अगर अभी तक चिड़ियाघर का वीडियो नहीं देखें तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ जाके देख लीजिएगा, बहुत अच्छा।
Thank you for watching this video. Bye bye.